चलो अब देखते हैं कि दो rational number ko kaise add करेंगे। यदि दोनों rational number का denominator सेम हो तो मान लेते हैं, एग्जांपल लेते हैं, मान लेते हैं ए बाई बी क्या है, एक rational number है, सी बाई बी क्या है, एक rational number है, ठीक है। ए बाई बी एक rational number है, सी बाई बी भी क्या है, एक rational number है, ठीक है। अब मुझे क्या, इसको क्या करना है, add करना है। देखो ए बाई बी का जो डिनोमिनेटर है ये क्या है, बी है, सी बाई बी का जो डिनोमिनेटर है ये भी बी है। इसका मतलब है कि दोनों, दोनों rational number का जो डिनोमिनेटर है वह सेम है, ठीक है। That means कह सकते हैं like denominator वाला rational number है, ठीक है। तो इसको क्या, क्या कैसे करेंगे, तो हम क्या करेंगे, इसके नॉमिनेटर को add कर लेंगे, सिंपली नॉमिनेटर को add कर लेंगे और denominator को सेम वैसे ही छोड़ देंगे। एक ही denominator को देखो, मतलब denominator जो इसको कॉमन कर लेंगे, एक कॉमन denominator ले लेंगे और इसके नॉमिनेटर को add कर लेंगे। कुछ इस पे क्वेश्चन करते हैं ताकि आपका डाउट क्लियर हो सके, ठीक है। जैसे लेते हैं minus two by five and four by five. तो देखो माइनस टू बाई फाइव जो है और फोर बाई फाइव जो rational number है, दोनों का denominator कितना है, फाइव है। इसका मतलब दोनों denominator क्या है, सेम है, that means like denominator है। तो कैसे करेंगे, तो देखो minus two by five plus four by five, तो सिंपली हम क्या करेंगे, इसके नॉमिनेटर को add करेंगे, जैसे minus two plus four by और फाइव को एज ए denominator एक, इसको add नहीं करें, सिंपली फाइव का फाइव रख देंगे, ठीक है। मतलब एज ए कॉमन कर लेंगे, ऐसे भी कर सोच सकते हो, ठीक है। तो देखो, तो आप देखो यहाँ पे अपोजिट साइन है, एक प्लस एक प्लस है, दूसरा माइनस है, है कि नहीं। आप जानते हो अपोजिट साइन होता है तो क्या करते हो, आप बड़े में से छोटे को सब्ट्रैक्ट करते हैं, मतलब फोर में से टू को सब्ट्रैक्ट किया कितना हुआ, टू हो गया, टू बाई फाइव। अब देखते हो कि जो होता है टू और फोर में कौन सा नंबर बड़ा है, तो देखो फोर बड़ा है, इसका मतलब फोर जो बड़ा है तो इस पे साइन क्या होगा, प्लस होगा, तो और प्लस साइन लिखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो जैसे अब दूसरा लेते हैं minus six by eleven and minus four by eleven, ठीक है। तो देखो यहाँ पे भी माइनस सिक्स बाई इलेवन और माइनस फोर बाई इलेवन का जो denominator है वह क्या है, सेम है, दोनों के denominator जो होता है इलेवन है। तो इसको कैसे add करोगे, तो देखो minus six by eleven plus minus four by eleven, simply जो होता है इसके नॉमिनेटर को add करो और इसको denominator को कॉमन कर लो, मतलब एक denominator लिखो उसको नॉमिनेटर को add कर लो और denominator को कॉमन कर लो, ठीक है। तो देखो माइनस सिक्स प्लस और माइनस फोर, ठीक है, बाई इलेवन, ठीक है। तो देखो माइनस सिक्स और plus into minus gives minus four by eleven, ठीक है। तो देखो सिक्स और फोर हो गया, तो देखो दोनों का साइन सेम है। आपको बताया गया है कि अगर साइन सेम हो तो सिंपली add करो, मतलब सिक्स और फोर कितना हो गया, टेन हो गया, टेन बाई इलेवन। और यहाँ पर किसका साइन क्या लगा, जो दोनों पे कॉमन साइन है उस कॉमन साइन को आप इंप्लीमेंट कर दो, means negative of ten by eleven होगा, ठीक है। तो कुछ और क्वेश्चन लेते हैं। देखो जैसे minus eleven by eight and five by eight, तो देखो यहाँ पे, तो यहाँ जो माइनस इलेवन बाई एट और फाइव बाई एट इसका भी denominator क्या है, सेम है, जो कि एट है, ठीक है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, इसके नॉमिनेटर को add करेंगे और denominator को ऐसे ही छोड़ देंगे, उसको add नहीं करेंगे, ऐसे ही छोड़ देंगे। एट लेना चाहिए, उसको कॉमन कर लो, ठीक है, मतलब कहने का कॉमन ले लो उसका और उसके नॉमिनेटर को add कर लो, ठीक है। तो देखो minus eleven by eight plus five by eight, तो इसके denominator कॉमन कर लो, एट का हो गया, और इसके नॉमिनेटर को add कर लो, ठीक है, माइनस इलेवन प्लस फाइव। तो देखो यहाँ क्या है, अपोजिट साइन है, तो अपोजिट साइन किसमें क्या करते हो आप, बड़े में से छोटे का सब्ट्रैक्ट कर, that means उसका डिफरेंस लेते हो। डिफरेंस मतलब इलेवन में से फाइव गया, कितना हो गया आपका, सिक्स हो गया, सिक्स बाई एट। अब देखना है कि यहाँ पे नेगेटिव साइन होगा कि पॉजिटिव साइन होगा, तो देखना है कि इसमें से कौन बड़ा है, आपका इलेवन बड़ा है, इलेवन में क्या साइन है, नेगेटिव, इसका मतलब नेगेटिव। देखो ये कैंसिल होने वाला है टू से, या फोर देन थ्री, मीन्स आपका कितना हो गया, माइनस थ्री बाई फोर हो गया, ठीक है। कुछ क्वेश्चन और लेते हैं ताकि आपका डाउट पूरी तरह से क्लियर हो सके, ठीक है। Minus seven by three and one by three, ठीक है। तो देखो यहाँ माइनस सेवन बाई थ्री और वन बाई थ्री का जो denominator है क्या है, सेम है, that means like denominator है, तो सिंपली उसके नॉमिनेटर को add करेंगे और denominator को कॉमन कर लेंगे, ठीक है। तो देखो minus seven by three plus one by three, तो सिंपली इसके denominator को कॉमन कर लिया, थ्री लिख दिया और इसके नॉमिनेटर को add कर देंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे तो, तो आपका क्या हो गया, यहाँ पे भी अपोजिट साइन है, तो आप क्या करोगे, डिफरेंस लो या बड़े में से छोटे को सब्ट्रैक्ट करो, वही बात है। तो सेवन में से वन गया, सिक्स बाई थ्री। यहाँ पे देखना है कि अब देखना है यहाँ पे साइन नेगेटिव होगा कि पॉजिटिव होगा, तो देखेंगे कौन सा बड़ा है, सेवन बड़ा है कि वन बड़ा है, तो सेवन बड़ा है, तो सेवन पे कौन साइन लगा हुआ है, negative, then negative, three two जा सिक्स, इसका मतलब माइनस टू आंसर होगा, ठीक है।
अब देखते हैं five by six and minus one by six, ठीक है। तो देखो यहाँ जो फाइव बाई सिक्स है और माइनस वन बाई सिक्स है, दोनों की जो denominator है क्या है, सेम है। इसका मतलब है कि लाइक denominator है, ठीक है। तो लाइक denominator क्या करोगे, denominator को सबसे पहले आपका five by six plus minus one by six, denominator common कर लेते हैं और इसके नॉमिनेटर को सिंपली हम add कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर अगर आप इसको मल्टीप्लाई ना करो, ठीक है, तो सिंपली देखो एक प्लस है एक माइनस है, दोनों का एडिशन कर रहे हैं, तो क्या करोगे, डिफरेंस लोगे, मतलब बड़े में से छोटे को सब्ट्रैक्ट करोगे। तो फाइव में से वन गया, कितना हुआ फोर बाई सिक्स। अब देखना है कि यहाँ पे साइन क्या होगा, तो फाइव और वन में बड़ा कौन है आपका, फाइव बड़ा, फाइव पे कौन साइन लगा हुआ है आपका प्लस, इसका प्लस होगा, तो लेकिन ये टू से कैंसिल होगा, टू एंड then ये थ्री, मतलब टू बाई थ्री हो गया, ठीक है। अब एक लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं ताकि आपका हर एक तरह से डाउट क्लियर हो सके, ठीक है। Minus seventeen by fifteen and minus one by fifteen, ठीक है। तो देखो यहाँ minus seventeen by fifteen minus one by fifteen दोनों के जो denominator है क्या है, सेम है, जो कि फिफ्टीन है, ठीक है। तो minus seventeen by fifteen plus minus one by fifteen, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको denominator को सेम कर देंगे, सेम लिख देंगे, मतलब कॉमन ले लेंगे और नॉमिनेटर को इसको न्यूमरेटर को add कर देंगे, ठीक है। तो देखो, तो देखो अब क्या है, यहाँ पे साइन सेम है, यहाँ पे माइनस साइन है, यहाँ माइनस साइन है, तो आपको बताया गया क्या है, आप इशू कर सकते हो। देखो plus into minus gives minus आ जाएगा, नहीं तो आप उतना करने की भी जरूरत नहीं है। सिंपली देखो आप एक माइनस माइनस सेवेंटीन और माइनस वन क्या करें, add कर रहे हैं, मतलब दोनों साइन क्या है, सेम साइन है। जब आप जानते हो साइन सेम होता है और add करते हो साइन सेम होता है, तो क्या करते हो, उसको सिंपली add कर देते हो। तो सेवेंटीन एक वन एटीन हो गया, एटीन बाई फिफ्टीन। अब देखना है कि यहाँ पे जो हमारा रिजल्ट आया उस पर साइन क्या होगा, तो, तो कौन सा बड़ा है, तो देखो बड़ा तो इसमें कोई बात नहीं है क्योंकि दोनों सेम साइन है। तो जो कॉमन, जो कॉमन है, जो दोनों पे कॉमन साइन है, उस कॉमन साइन को इंप्लीमेंट कर देंगे, मतलब दोनों पे नेगेटिव है तो हम नेगेटिव लगा देंगे। देखो थ्री से कैंसिल होगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और थ्री सिक्स ज़ा eighteen, minus six by five, okay. तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.